हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे कि DG का यूज़ क्यों किया जाता है, DG का फंक्शन क्या है। मेंटेनेंस या इलेक्ट्रीशियन के इंटरव्यू में 90% ये क्वेश्चन पूछा ही जाता है कि DG का यूज़ क्यों किया जाता है। तो इंटरव्यू में इस क्वेश्चन का क्या आंसर देना है कि इंटरव्यूअर के सामने आपका इंप्रेशन अच्छा पड़े। तो पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों, DG का यूज़ क्यों किया जाता है। DG diesel generator, DG electricity provide करता है इमरजेंसी कंडीशन में। मतलब DG का यूज़ हम तब करेंगे जब हमारी इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड का सप्लाई चला जाए और हमारे लोड को इलेक्ट्रिसिटी देना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो उस जगह पे हम लोग DG का यूज करते हैं बिजली को पैदा करने के लिए। दोस्तों DG को चालू करना इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, हम लोग एक एग्जांपल के थ्रू समझेंगे। मान लो दोस्तों मेरी एक बन केक बनाने की factory है और मेरी factory में एक घंटे में एक लाख बन केक बनते हैं और एक बन केक का प्राइस दस रुपया है। तो नॉर्मली जैसे रोज बन केक बनता है वो बन रहा है, बट अचानक बिजली चली गई और बिजली ना होने की वजह से मेरी सारी मशीनें बंद हो जाएंगी। दोस्तों बिजली एक दो घंटे बाद वापस आई, तो दोस्तों एक दो घंटे के लिए जो बिजली गई थी इस टाइम पे मेरा कोई भी प्रोडक्शन नहीं हुआ बन केक का। मतलब आज मैंने एक दो लाख बन केक कम बनाए, तो इसकी वजह से मुझे हजारों रुपए का लॉस हुआ। तो ऐसा ना हो, इसके लिए हम लोग DG का यूज करते हैं कि जब electrical बोर्ड की सप्लाई चली जाए तो हमारा DG इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करे और हमारी मशीन बंद ना हो। तो DG का कनेक्शन किया कैसे जाता है, मैं आप लोगों को डायग्राम के थ्रू समझाता हूं। दोस्तों हमारे लोड को करंट मतलब बिजली मिलती कैसे है, इस डायग्राम के थ्रू समझेंगे। पहली कंडीशन है कि जब बिजली होती है तो हमारे लोड को सप्लाई कैसे मिलता है। दोस्तों Industries को एंड factory को हमारा जो electrical बोर्ड होता है वो 11 केवी HT सप्लाई देता है और कंपनी का खुद का ट्रांसफार्मर होता है। तो ट्रांसफार्मर 11 केवी को 415 वोल्ट में कन्वर्ट करता है। ट्रांसफार्मर के बाद जो 415 वोल्ट निकलता है उसको हम लोग ATS को दे देते हैं। ATS के बाद हमारे डिस्ट्रीब्यूशन पैनल को इलेक्ट्रिसिटी दे दी जाती है और डिस्ट्रीब्यूशन पैनल से हमारे मशीनों को इलेक्ट्रिसिटी दे दी जाती है। बट दोस्तों जब बिजली कट हो जाती है तब क्या होता है। दोस्तों जब बिजली कट होगी तो हमारा ट्रांसफार्मर बंद हो जाएगा, मतलब हमारे ATS तक कोई सप्लाई नहीं आएगी। ATS का फुल फॉर्म है ऑटोमेटिक ट्रांसफर स्विच। ATS के नाम से ये इंडिकेट होता है कि ये एक स्विच है जो कि ऑटोमेटिक चेंज होता है। तो दोस्तों ATS के अंदर करंट सेंसर होता है। जब हमारी बिजली होती है तब तक हमारे ATS का ये जो लीवर है वो ट्रांसफार्मर पे रहता है, बट जब बिजली चली जाती है तो हमारा ये जो लीवर है ये DG के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। हमारा ATS तो स्विच हो गया, बट DG कैसे स्टार्ट होगा। दोस्तों DG में भी करंट सेंसर होता है, तो जब तक ट्रांसफार्मर से सप्लाई आती है तब तक हमारा DG ऑफ रहेगा, बट जैसे ही ट्रांसफार्मर का सप्लाई फेल होता है हमारा DG स्टार्ट हो जाता है और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने लगता है।
ये इलेक्ट्रिसिटी DG से एटीएस पर दी जाती है। DG जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है उसको हम लोग एटीएस पे देते हैं और जो एटीएस होता है वो हमारे डिस्ट्रीब्यूशन पैनल को सप्लाई दे देता है। दोस्तों DG को ऑन करने के तीन मोड होते हैं, automatic, semi automatic and manual. Automatic में जब बिजली कट होगी तो DG अपने आप स्टार्ट हो जाएगा और जब बिजली वापस आएगी तो वो अपने आप ऑफ भी हो जाएगा। दोस्तों सेमी ऑटोमेटिक मोड मैं किसी और वीडियो में बता दूंगा। मैनुअल मोड में हम DG को खुद ऑन ऑफ कर सकते हैं। दोस्तों अब तक की कंडीशन क्या थी कि बिजली कट हो गई है और DG ऑन है और हमारा लोड चल रहा है DG के ऊपर। बट दोस्तों जब बिजली वापस आएगी तो क्या होगा, तो जैसे ही बिजली आएगी हमारा ट्रांसफार्मर स्टार्ट हो जाएगा, ट्रांसफार्मर से बिजली हमारे एटीएस तक आ जाएगा। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया था कि हमारे एटीएस के अंदर करंट सेंसर होता है, तो जैसे ही ट्रांसफार्मर का सप्लाई आएगा एटीएस का लीवर ट्रांसफार्मर की साइड पे शिफ्ट हो जाएगा और हमारा लोड ट्रांसफार्मर पर चलने लगेगा। दोस्तों DG में भी करंट सेंसर होता है, तो DG को भी पता चल जाएगा कि मेन सप्लाई आ गई है और मैं ऑफ हो जाऊं। बट दोस्तों DG तुरंत बंद नहीं होता है, DG कूल डाउन मोड में चला जाता है। तीन से पांच मिनट तक DG चलता रहता है, उसके बाद बंद होता है। DG के कूल डाउन मोड के दो काम होते हैं। पहला काम होता है कि दोस्तों कई बार होता है ना कि बिजली आके वापस चली जाती है, तो उस कंडीशन में हमारा DG तुरंत इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करने लगेगा। और कूल डाउन मोड का जो दूसरा काम होता है कि DG जब भी लोड को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करता है तो वो गर्म हो जाता है, तो सप्लाई आने पर हमारा DG बिना लोड के हो जाता है और वो ठंडा होने लगता है अपने फैन को घुमा करके। दोस्तों आप लोगों को एटीएस के ऊपर डीपली वीडियो चाहिए होगा तो आप लोग नीचे कमेंट करिए, अगर ज्यादा लोग के कमेंट आएंगे तो मैं वीडियो बना दूंगा। तो दोस्तों इंटरव्यू में अगर क्वेश्चन किया जाए कि DG का यूज क्यों किया जाता है तो आप लोगों को आंसर देना है DG का यूज इमरजेंसी कंडीशन में इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही देखेंगे। Thank you for watching. आप लोगों को वीडियो कैसी लगी प्लीज मुझे लाइक करके एंड कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।